नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। पूरे देश में दोस्तों जाहिलपन की सीमा जो है ना वो पार हो गई है और देखकर इतना बुरा लग रहा है इन लोगों के लिए कि भाई ये लोग कर क्या रहे हैं, मतलब अपने देश को वो किस तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं दोस्तों। जो बंदा यानी शाहरुख खान इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार है, आखिरी सुपरस्टार है, ग्लोबल सुपरस्टार है, जिनको पूरी दुनिया मानती है, उनकी छवि तो वो ख़राब करने की कोशिश कर ही रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ अपने देश की भी छवि ये ख़राब कर रहे हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि गल्फ़ कंट्री के लोग अगर ये वीडियो देखेंगे, या कोई अमेरिका में रह रहा है, कोई लंदन में रह रहा है शाहरुख खान का फ़ैन, या फिर बॉलीवुड की फिल्में जो देखता है, या बॉलीवुड या फिर इंडियन फिल्में जो देखता है, वो क्या सोचेगा कि ये कलर को लेके इतना बवाल हो रहा है देश में, और कई सारे ऐसे नेता हैं वो हर आधे घंटे में पोस्ट कर रहे हैं। एक मोहतरमा ने पोस्ट किया था कि 100 करोड़ हिंदू इंतज़ार कर रहे हैं पठान फिल्म का, हम दिखा देंगे पठान फिल्म कैसे फ्लॉप होगा। अरे मैडम जी, 100 करोड़ आप हिंदू छोड़ें, 3 करोड़ किसी भी धर्म के लोग अगर थिएटर जाके फिल्म देख लेना तो ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट फिल्म हो जाएगी। अगर सिर्फ 3 करोड़ लोग थिएटर में जाके टिकट खरीद के मूवी देख ले तो 3 करोड़ टिकट अगर बिक जाए तो, चाहे किसी भी धर्म के लोग हों, 100 करोड़ तो बहुत दूर की बात है, 140 करोड़ की आबादी इस देश में, तो इतना ज़्यादा दोस्तों कहीं ना कहीं प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, महंगाई पे बात नहीं की जा रही है। और अभी तो एक ऐसा वीडियो आ गया है ना, एक सज्जन है, मैं इनको नाम से तो नहीं जानता हूँ, लेकिन इनको मैंने देखा था भाई साहब को कि ये ब्रह्मास्त्र के भी इस तरह से वो कहीं ना कहीं बॉयकॉट कर रहे थे थिएटर के सामने बाकायदा लाउड स्पीकर में। और अभी तो इन्होंने अपना बजट बढ़ा दिया है, कहा है कि ब्रह्मास्त्र हमने लाउड स्पीकर में किया, फिल्म हो गई हिट, हमने लाल सिंह चड्ढा भी किया, लेकिन लाल सिंह चड्ढा भी फ्लॉप हो गई, तो उनको लगता है कि भाई ये हमारे वजह से फ्लॉप हो गई है। अब ये सोचें कि भाई पठ-, पठान इतनी महंगी फिल्म, इतनी बड़ी फिल्म है, तो भाई ये सिंपल लाउड स्पीकर से काम नहीं चलेगा, इस बार कुछ बड़े स्केल पे करना होगा। यानी भाई साहब ने घोड़े मंगाए, रथ मंगाए, एक बड़ा सा बैनर बनवाया, 15-20 हज़ार रुपये खर्च करके पठान को फ्री पब्लिसिटी, पठान को प्रमोशन किया जा रहा है झारखंड में। आप वीडियो देखें, इसके बाद हम बात करते हैं।
हे साथ इस बहिष्कार रथ को पठान की ओर ले चलो। बहिष्कार, बहिष्कार, बहिष्कार। आवाज दूर दूर तक जानी चाहिए। बहिष्कार, बहिष्कार, बहिष्कार। पठान का करे पूर्ण बहिष्कार। सुनो, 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 समस्त सनातनियों सुनो, पठान के बहिष्कार का डंका बज चुका है। अब है तो बहिष्कार, आवाज दूर दूर तक जाए।
देखा दोस्तों आपने किस तरीके से रथ के ऊपर खड़े होके बड़े से बैनर लगा के besharam rang के खिलाफ या पठान के खिलाफ और बार बार पठान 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 करके फिल्म को प्रमोट किया जा रहा है। ये शाहरुख खान के फैंस के लिए इसमें डरने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये अच्छी बात है कि पठान का प्रमोशन हो रहा है और झारखंड का ये वीडियो है जहां पांच लोग भी खड़े होके उस वीडियो, उस नज़ारे को नहीं देख रहे हैं, सिर्फ सोशल मीडिया के लिए बनाया गया है इतना बजट बढ़ा के। यानी कितने अनएजुकेटेड लोग हैं इस इंडिया में दोस्तों, इस देश में। और भाई बीजेपी में एक से एक क्या बोले आपको, मतलब ऐसे ऐसे सोच के लोग हैं ना, ये पार्टी का भी छवि खराब कर रहे हैं, देश का भी छवि खराब कर रहे हैं और भाई शाहरुख खान का छवि खराब करने की कोशिश तो ये कर ही रहे हैं। हालांकि इससे फिल्म पे थोड़ा भी फर्क नहीं पड़ेगा। हमें ढाई से तीन करोड़ लोग चाहिए, दो करोड़ भी फिल्म, दो करोड़ लोग भी फिल्म देख लेना, दो करोड़ छोड़े यार, एक करोड़ सत्तर लाख लोग अगर इस फिल्म को देख लेना सिनेमा घर में, एक करोड़ सत्तर लाख, तो ये फिल्म तीन सौ करोड़ का बिजनेस करेगी। तो फिर किस बात का बायकॉट हो रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आप बताएं कि भाई इससे फिल्म को कितना फ़ायदा हो रहा है। और मुझे लगता है कि जिस तरीके से भाई साहब बैनर लेके घूम रहे हैं ना, इतना बड़ा बैनर उन्होंने महंगा प्रिंट कराया, लगाया, रथ लिया, घोड़ा लिया। घोड़ा भी दोस्तों कहता होगा मनी मन की किस गधे को अपने ऊपर मैंने बैठाया है। इतनी शर्म की बात है दोस्तों, इस तरीके से शाहरुख खान के पीछे पड़े हैं ये लोग। शाहरुख खान से इतना जलन क्यों है भाई? शाहरुख खान जो इंडिया को ग्लोबल ले-, लेवल तक रिप्रेजेंट करते हैं, इतना मान सम्मान होता है, देश का नाम होता है, लेकिन फिर भी लोग शाहरुख खान के पीछे पड़े हैं भगवा कलर के ब-, का मुद्दा बना के। ये मुद्दा भगवा कलर का नहीं है, ऑरेंज कलर का नहीं है, ये मुद्दा है खान, खान, शाहरुख खान का नाम में वजन है दोस्तों, बादशाह का। तो ये चाहते हैं कि कैसे भी इसके पीछे हम पड़े हैं, इस पे हावी हो जाएं, इनको बर्बाद करें, जो कि ये पॉसिबल नहीं है। साढ़े सात हज़ार करोड़ का मालिक है शाहरुख खान दोस्तों, साढ़े सात हज़ार करोड़। तो भाई अब अंदाज़ा लगा ले कि आप कैसे बर्बाद कर सकते हैं। खुद को बर्बाद आप कर सकते हैं और कर रहे हैं, और देश को भी बर्बाद किया जा रहा है। Take care.